Hello everyone, good evening, कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आप सब लोगों को पता है कि UP B.Ed entrance exam 2023 का result आ चुका है। होप करता हूँ आप लोग अपना result चेक कर लिए होंगे। अगर नहीं चेक किए हैं तो जल्दी से आप लोग पहले अपना result डाउनलोड कर लें। ओके, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे UP B.Ed 2023 के कट ऑफ के बारे में कि किनको एडेड कॉलेज मिलेगा, किनको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा और किनको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा। काउंसलिंग इसकी कब से स्टार्ट होगी, आंसर की के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में यह भी आपको बताऊंगा आपके result में दो रैंक होगी, जनरल वालों की केवल एक ही रैंक होगी, केवल स्टेट रैंक। तो जैसे जिनके result में दो रैंक है, एक कैटेगरी रैंक है, एक स्टेट रैंक है, तो किस रैंक के हिसाब से आपकी काउंसलिंग होगी, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो बीएड एडमिशन की, बीएड काउंसलिंग की पल पल की लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सही तरीका आपको मैं बताऊंगा कि काउंसलिंग कराने का जो सही तरीका होता है वो आपको मैं बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपके स्क्रीन पे दिख रहा है ये एक result है, आज का ही result है। देखिए, सबसे पहले मैं डाउट क्लियर किए दे रहा हूं। देखिए, जो बच्चे जनरल कैटेगरी में आते हैं तो केवल उनकी जो रैंक है वो केवल स्टेट रैंक ही होगी उनके result में। ठीक है, तो घबराए नहीं कि मेरी कैटेगरी रैंक नहीं है, तो भाई कैटेगरी आपकी रैंक नहीं रहेगी, केवल स्टेट रैंक रहेगी। S C, S T, O B C वालों की यहाँ पे कैटेगरी रैंक रहेगी। ठीक है, तो डाउट पहला ये क्लियर हो गया कि किनकी रहेगी किनकी नहीं रहेगी कैटेगरी रैंक। ठीक है, अब काउंसलिंग आपकी किस रैंक के हिसाब से होगी, तो देखिए काउंसलिंग आपकी जो है स्टेट रैंक के हिसाब से होगी। अभी एक बाकायदा एक शेड्यूल जारी होगा, इतनी रैंक से इतनी रैंक वालों का इतने दिन काउंसलिंग होगा, इतनी रैंक से इतनी रैंक वालों का इतने दिन काउंसलिंग होगा। तो शेड्यूल जब आएगा तो मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। तो ये डाउट क्लियर हो गया ना कि स्टेट रैंक के हिसाब से आपकी काउंसलिंग होगी। ठीक है, आपके result में यहाँ पे रिमार्क के नीचे एलिजिबल फॉर काउंसलिंग लिखा होगा, तो आप लोग एलिजिबल हैं काउंसलिंग के लिए। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि किनको एडेड कॉलेज मिलेगा, किनको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। देखिए, हर ज़िले में एडेड गवर्नमेंट नहीं होता है, कुछ ही जिलों में है। टोटल अगर हम बात करें एडेड और गवर्नमेंट मिलाकर तो उत्तर प्रदेश में टोटल दस हज़ार सीटें हैं सरकारी। ठीक है ना। अब जिनकी स्टेट रैंक देखिए, जिनकी स्टेट रैंक एक से मान के चलिए कि बारह हज़ार के बीच में है, स्टेट रैंक की मैं बात कर रहा हूं, जिनकी स्टेट रैंक एक से बारह हज़ार के बीच में है, इनको मिलेगा गवर्नमेंट कॉलेज और एडेड कॉलेज। ठीक है, अब दस हज़ार सीटें हैं, इसमें बहुत सारे बच्चे केवल ऐसे ही एग्जाम देते हैं टॉपर बनने के लिए, बहुत सारे बच्चे एडमिशन ही ले लेते हैं, मतलब ऐसे ही एग्जाम दिया करते हैं। तो बारह हज़ार तक अगर आपकी रैंक है, बारह से तेरह हज़ार तक भी है, तो आप लोग जब काउंसलिंग अपनी करवाएंगे ना तो कॉलेज एडेड कॉलेज फिल करिएगा और गवर्नमेंट कॉलेज फिल करिएगा, आपके ज़िले में हो चाहे ना हो। अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन नहीं सही है तो आप लोग गवर्नमेंट एडेड ज़रूर से ज़रूर लॉक करिएगा और जितना हो सके उतना कॉलेज आप लोग लॉक करिएगा, ठीक है ना। तो ये तो डाउट क्लियर हो गया ना कि किनको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, किनको एडेड कॉलेज मिलेगा। अब आपको कमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। अब मैं नंबर इसलिए दे देता हूं कि भाई जो डाउट आपका क्लियर ना होता हो इसलिए आप कॉल करें, व्हाट्सएप करें। अब रिजल्ट जैसे ही आया, बहुत सारे बच्चे भाई अठहत्तर नंबर है, अब पूछ रहा है कि मेरा एडेड कॉलेज में मिल जाएगा। अब क्या उनको मैं जवाब दूँ, गुस्सा तो आती है ना कि जो डाउट आपका क्लियर ना हो वो आप क्लियर किया करें, ठीक है। तो ये साफ डाउट क्लियर हो गया कि एक से बारह हज़ार तक वालों को एडेड और गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। अब बारह से तेरह हज़ार के बीच जिनके भी ऊपर रैंक है, दो लाख तीन लाख जितनी भी रैंक है, उनको प्राइवेट कॉलेज लॉक करना है और उनको प्राइवेट कॉलेज मिलेगा ही, ठीक है ना। साफ साफ डाउट आपका क्लियर हो गया कि इनको गवर्नमेंट मिलेगा, किनको जो है एडेड मिलेगा, किनको जो है प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, ठीक है। तो जिनकी बारह हज़ार से ऊपर है उनको भाई प्राइवेट कॉलेज लॉक करना है। काउंसलिंग इसकी अभी जो डेट दी गई है, काउंसलिंग की डेट दी गई है टेन जुलाई। वैसे बहुत कम चांस है कि टेन जुलाई से इसकी जो है काउंसलिंग स्टार्ट हो, क्योंकि अभी बहुत सारी यूनिवर्सिटी जैसे आपका राजर्षि टंडन हो गया, लखनऊ यूनिवर्सिटी हो गया, इनके जो है फाइनल ईयर के एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं यूजी के। तो जब तक रिजल्ट नहीं आता है, जैसे जो बच्चे अपेयरिंग में फॉर्म जो है फिल किए हैं, तो जब तक उनका रिजल्ट नहीं आएगा तब तक वो एलिजिबल ही नहीं होंगे काउंसलिंग के लिए, क्योंकि उनको फाइनल ईयर की मार्कशीट अपलोड करना पड़ेगा। अगर इंटरनेट वाली आ जाती है तो आप लोग अपलोड कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, बट अटेस्ट होना चाहिए वो प्रिंसिपल या प्राचार्य से, जहाँ से आप लोग ग्रेजुएशन किए हैं। प्राइवेट किए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। रेगुलर है आपका तो अटेस्ट आपको करवाना पड़ेगा। देखिए आंसर की वैसे तो हर साल आ जाती थी जिस दिन इसका रिजल्ट आता था, बट अभी कोई अपडेट नहीं है। देखिए कल तक आ जाएगी। वैसे आंसर की का कोई लेना देना नहीं है, अब कुछ नहीं करेंगे आप लोग, जितना नंबर आ गया बस उतना ही आपका बेस्ट है, ठीक है। आप लोग बताइए आपकी रैंक कितनी आई। अगर आपकी स्टेट रैंक पाँच सौ से नीचे है तो आप लोग मुझे कांटेक्ट करें, आपकी वीडियो मैं बनाऊंगा seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग मुझे व्हाट्सअप मैसेज करें। अगर आपकी बेहतरीन रैंक है, स्टेट रैंक है, ठीक है, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ स्टेट रैंक है, तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें, एक शॉर्ट वीडियो आप लोग बना के मुझे भेजें, आपकी जो वीडियो है यूट्यूब पे अपलोड की जाएगी, ठीक है। तो सारा का सारा डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नंबर से आपका कुछ भी लेना देना नहीं है कि मेरा दो सौ अस्सी है, पचासी है, कुछ भी नहीं, रैंक से आपकी काउंसलिंग होगी, ठीक है ना। तो बहुत ही जल्द इसका शेड्यूल आ जाएगा, तो मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा। वैसे कल एक टेम्परेरी शेड्यूल से मैं आपको समझा दूंगा, डाउट क्लियर हो गया हो जाएगा आपका उसी शेड्यूल में, ठीक है, और बिल्कुल उसी तरीके से आपकी काउंसलिंग होगी।
जो कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग मुझे इंस्टा पे डीएम कर सकते हो, या तो कमेंट बॉक्स में या तो व्हाट्सएप पे, सारा का सारा डाउट मैं क्लियर करूंगा। कॉल्स आपको नहीं करना है, कॉल्स में किसी की भी रिसीव नहीं करूंगा। ओके, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे अब आपको हेल्प की आवश्यकता होगी हमारी, ठीक है, हमारी टीम की आवश्यकता होगी, तो जुड़े रहो चैनल से, आगे भी आपको हेल्प मिलेगी। जैसे एडमिशन का प्रोसेस, काउंसलिंग का प्रोसेस आपको जानने को मिलेगा। एंड जब आपका फाइनली बीएड का एडमिशन हो जाता है तो उसमें कैसे अच्छे मार्क्स लाए जाते हैं, स्कॉलरशिप फॉर्म कैसे भरा जाता है, टेट सी टेट एग्जाम को कैसे क्वालिफाई किया जाता है, सारी जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलते रहेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you so much.